Hello everyone, welcome on this video. In this video, we will discuss about asexual reproduction in polygyta. Replication is a fundamental property of all living organism. एले शुवीदू चाहियां के दर्यक living organism छे पोताना नंबर मा रेप्लिकेट थाओ, एले पोताना नंबर मा वते छे लेना एनी जे आकी ओप्स्प्रिंग छे, एपन नंबर मा वते छे, आबा दर्यक living organism छे एनी एक fundamental property छे इट इस एक्स्प्रेश्ड इन टू फोर्म्स, बे प्रकार्ना फोर्म्स मा एक्स्प्रेश्च अता होई इन दो लाइफ सेटल ओफ एनिमल, एसेक्स्प्रिंग प्रोडॉक्शन एंड, सेक्स्प्रिंग प्रोडॉक्शन ता वी रिते बे फोम् मा लाइफ सेक्स्प्रेश्च अता होई छे, कई रिते एसेक्स्यूलरी प्रोड़क्शन द्वारा आत्वा तो सेक्स्यूलरी प्रोड़क्शन द्वारा तोक्मा एवगी देलू छे के दर्यक लिविंग ओर्गिनिजम छे एसेक्स्यूलरी प्रोड़क्शन आत्वा तो सेक्स्यूलरी प्रोड़क्शन द्वारा एपोताना नंबर्स माँ चे ए इंक्रीस तोता होई चे Here it is restricted to asexual reproduction only तो यह आपड़े NLID नी पोलीजिटा नी वाद करिये चे तो यह मां के उततु होई चे के मात्र असेक्षिल रिपोड़क्षन जोवा मनतु होई चे Asexual reproduction in पोलीजिटा takes the form of fragmentation or budding processes that involve both growth and regeneration of missing parts तो यह सूथ है चे के Asexual reproduction ना बे form जोवा मनत चे एक चे fragmentation अने भी जूचे budding तो यह budding अच्वा तो फ्रेग्मेंटेशन द्वारा यह सूथ है शेक्षिल रिपोड़क्षन चे यह परफॉर्म करता जोवा अमड़े चे जेना द्वारा यहनो ग्रोथ पन गोदे चे अने regeneration पन थतु होई चे कोई पन missing part हो यह ना बोड़ी ना तो यह पन रिजन राट थता होई चे फर्स्ट चे fragmentation तो फ्रेग्मेंटेशन यह बड़ा बात करिये वेन एन इंडिविडियूल ब्रेक्स इन्टू two or more parts is capable of growing into a complete new individual such a division is called fragmentation तो fragmentation मा सुथाई कोई पन individual छे animal छे यह बे थतो वदारे पार्ट मा जारे तूटे यह यह ब्रेक्स थाई तो दरेक पार्ट छे ए फरी पाच वाकू individual बनावा माटे फरी पाच वाकू animal बनावा माटे capable होई छे तो आज प्रक्रिया छे यहने सुखे वामावे छे fragmentation fragmentation is used in natural production of new individuals in two ways by polygytas तो यह सुथाई छे fragmentation ना पना यह बे प्रकार आपेला छे फर्स्ट छे spontaneous fragmentation तो यह spontaneous fragmentation और ओर्डर्ली fragmentation ना बे टाईप आपेला छे तो फर्स्ट आपने बात करिये spontaneous fragmentation in dodecik area, tenodrilis, phylokytopterus, autolytus, etc. division of body into single segment or short section occur spontaneously this is followed बाइ रिजनेशन ओफ अ कंप्लेट न्यू इंडिविडियूल फ्रोम इच सेग्मेंट तो ही आउगी दिलू छे कि आप बदा जे एनिमल जे जे वाक्या फाइलो की टोप्टेराश छे ओटो लाइटास छे आप बदाना बोडी मा आवेला सेग्मेंट छे एमा थी कोईपन से आप एनिमल ol फरीपाचों रीजनेशन्रेट करवां मातें के पैंपे बखलव कल जे बट इंस्टेंस ओफ स्पॉंटेनीयेस ्रेग्मेंटेसन आँ वेरी हे परंतो आ वु स्पॉंटेनीयेस्ट फ्रेग्मेंटेसन चे बहु ओउशू जोवा मनतों ही जे सेक्अर्न थे Fragmentation आव बेरी रेर परनतों आउ spontaneous Fragmentation चे बहुँ ओछु जोवा मनतु एजे जेकंड छे experimentation तो aug coordinated Fragmentation मा सूथ औहाई आपड़े बात करी है Audrey Fragmentation अकर इन सम Spyonids, Spyonids, Spulids, and Szylids तो आगणना लेक्चिर मां में तमने किदू है प्रमाने सेबलेट छे, सर्पिलेट छे, साइलेट छे अब दूसू छे फेमिली छे किनी तो के एने लीडानी ए फेमिली छे अने एनी अंदर आवता एनी मलनी या वाद थाई छे ये आब दामा ओडली फ्रेग्मेंटेशन थतू जोवा मड़े छे पोस्टेरियर पार्ट ओफ बोडी ब्रेक्स ओफ बाय ट्रांस्वर फिजन टू फॉर्म अन्यू इन्डिविडियोल आव आप सर्पिलेट छे, साइलेट छे, सेबिलेट छे आथवा तो स्पियो नीड छे, ता बधा जे फेमिली ना एनिमल छे ये ना एनो जे बोडी नो पोस्टेरियर पार्ट छे ये टूटी जाई, ब्रेक्स ओफ थे जाई कोना द्वारा? ट्रांस्वर्स फिजन द्वारा तू फॉम अ न्यू इन्डिविडियोल शुका में ब्रेक ओफ थाई चे काण के ये टूटेलो पार्ट छे ये माथी फरी पाचू सू थाई चे नाव इन्डिविडियोल छे फॉम थाई चे इन सम इंटेंस, पोजिशन ओफ ब्रेक इस ओफर प्रिसासली डिटर्माइड, इट इस रेकाग्नाइजड बाइ दा फोर्मेशन ओफ मेक्रो सेप्टम इंटर्नली एंड वाइट लाइन एक्स्टर्नली जे जग्या इथी कॉट लागेलो छे ट्रांस्वर फीजन थाईलो छे ये जग्या शू थासे तो के अंदर्नी तरफ इंटर्नली मेक्रो सेप्टम मेर लेके एक पात्रडो उपड़दो बन से अनि एक्स्टर्नली वाइट लाइन जो अमड से जे जग्या ये ब्रेक थेलो छे ए जग्या ये नू इंडिविडियूल बने चे पोर सेक्स्यूल रिप्रोड़क्शन अवे जे नू इंडिविडियूल बने चे फ्रेग्मेंटेशन द्वारा ओर्डली फ्रेग्मेंटेशन द्वारा पोस्टेर येर पार्ट मां चे कट लागेलो तो ट्रांस्वर्फिजन थायलो उथू व्यास बने पार्ट चे अलग अलग अंडिविडियूल बनाँसे अग्रनो फाग चे चे पाछन बनाँसे अग्रन बाग चे Давए रित्वे और इंडिविडियूल फोर्म नवा अंडिविडियूल फोर्म थंआला चे चेवा नवा एंडिवीडिविडियल फोर्म थायेला चे ए पेरेंट साथे कातो सिमीलार है और कातो डिस्सीमीलार है जो डिस्सीमीलार होई तो चुका मैं डिस्सीमीलार है प्रेंसेख स्भाख और्टेशनी ऐद सेरक ही जाने जांगरी श्या बान चाहिए YouTube हमिल खें sales योला महारS ते आर ओफन बेटर एड़टेड फॉर श्वीमिंग अपटु दा सर्फेस फॉर स्पोनिंग हवे आज सेक्शुल रिप्रोड़क्शन माटे ना जे एनिमल छे यहाँ स्वीमिंग माटे बेटर ली एड़टेड थायला होई से सुखा में एग स्पोनिंग करवा माटे formation of sexual individuals by fragmentation of an existing body is known as colonization आजे word छे आजे definition छे तमारे बताए नोट करवानी छे अने exam मां ज्यारे paper आवे त्यारे यहां ज्यारे question पुछेलो हो और जो आ question तमें अटेंड करो तो आ लाइन छे ए खास तमारे pencil थी highlight करी अने बतावानी छे formation of sexual individuals by fragmentation ज्यारे fragmentation द्वारा sexual individual बने छे के माथी बन छे तो के existing body छे भाकी रहेली body छे for example माने लियो के कोई पाण एक एनिमल छे एना बे टुकडा थाई छे अवे आगण नो टुकडो छे ये पाछण नो टुकडो बनावसे पाछण नो टुकडो छे ये आगण नो टुकडो बनावसे अने ये माथी sexual individual form थाई ग्यू तो अवे जे आए existing body माथी आखू sexual reproduction माटे नू individual जे form थाई छे एनने आपड़े स्टोलो न्याइजेसन तरीके ओड़क्सू simplest type of vision is seen in salmosina and philograana तो simplest type नो फिजन केमा जोवा माडे छे तो कि salmosina ने philograana मा जोवा माडे छे in which a construction is formed near the posterior end of body dividing the womb into two एवे आप्रकार ना salmosina छे के philograana छे मसू थाई छे के construction कई जगे जोवा माडे छे तो कि posterior end तरफ construction जोवा माडे छे त्याथी animal छे ए डिवाइड थाई छे अने बनने छे या पोताना कटता पार्ट छे ये region rate करशे आने नवा individual तरीके work करशे एडले के एक माथी बे individual form थाई छे interior part interior part regionates a new anal region वे आगणों पार्ट छे आने पाछाण्नों पार्ट छे वच्चे थी येनी मल ब्रेक थेलूँ छे ये ये आगणनों पाँदी पाँटल लगते गयो पाथए अक देटा और पाथ हाऐ tu in a पार खे आ इनी पासे श्चाळणर परत्ा पटषे ए पाःटल लाट ख़े आफ तो 색깻 आर सिमिलार एन सेक्सियूल आवंडे जह एनिमल फॉम था चे बन्ने के बाद छे सिमिलार छे ने सेक्सियूल छे यह आपड़े सालमासी ना आने फिलोग्राणानी वात करिये छी ए खास वस्तु याद राग जो साल मासी ना फिलोग्रामा नी आबड़े वात करिये छी तो बनने इंडिवीडियुल जे फोर्म थेला छे बनने के बाद छे सिमिलार छे अने सेक्सुल छे लेके सेक्सुल रिप्रोडक्शन परफोर्म करी सके छे अने सेक्सुल छे पंके वाचे हर्माफोडाईट छे हर्माफोडाईट मिलन्सु थाए के एकज और अनिमल मां मेल अने फिमल बनने प्रकार ना ओर्गन्स छे ऽे प्रेजन्ट जोवा इननिमल ना आपणे हर्माफोडाईट तरीके वोड़किये जी Northeast for example, earthworm, so that there is no alteration of generation. The process is somewhat complicated in silidin and occurs in a great variety of ways. अब silidin नी बाद करिये तो एनना माँ प्रोसेस थोड़ी complicated जोवा मड़े छे. इन ओ्डोसाइलिस एमा सूथ है छे. इन्डिविडिवोल अंडर गोल्स इन्द मेटामोर्फोसीस आप बदान इंडिविडिवोल छे मेटामोर्फोसीस माँ एन्टर थाए छे. एजलेए मेटामोर्फोसीस नी प्रक्रिया परफॉर्म कर याजे. इन तक पोस्टेरियर गेमेट प्रोड्यूसिंग सेगमेंट वीच डू नोट ब्रेक ओफ अईया आप बदा एनिमल मसूत है के मेटामोर्फोसिस नी प्रक्रिया तो जोवा मड़े परन्तु पाछण नो जे गेमेट प्रोड्यूस करी सके वो सेगमेंट छे ए ब्रेक ओफ थतो नती तूटतो नती ए जेवो छे एवो नेवो त्या एमनम्रिय छर। इन साइलिस, हायलिना, साइलिस, पॉञ्जी कोला, एन पेपलो वोम्स, जेने आपड़े स्टोलोन अत्वा तो एपिटोक तरीके वोड़के छे ए ब्रेक ओफ थताई जाई छे, टूटी जाई छे, परन परन्तु दस नोट डेवलोप अ हेड रिजिन अवे आपणने बदाने खबर छे, कि हमेंसा जेरे फ्रेगमेंटे संथाई, त्यारे आगड़नो फाग छे, पाचड़नो फाग फाग फोर्म करशे, पाचड़नो फाग फोर्म करशे परन्तु ए हेड रिजन फोर्म नहीं करे, शुका में बखाण के एनी इंडिपेंड़न लाइप छे, बहुँ टुकी हुए छे एडला माटे, अने ने शू फांक्षन परफोर्म करवानू छे, तो के स्वार्मिंग नू फांक्षन छे एने परफोर्म करवानू छे एडला म माटे शू नहीं करे, आगर नो फांक्षन फांक्षन फोर्म करवानू एनी एनर्जी वेस्ट करसे नहीं। इन अधर्स, सच एज साईलीस, ग्रेसिलीस, लिब्रेटेड एपिटोग में फोर्म एन इनकंप्लीट हेड लेकिंग ओफ फेरिंग्स एन जोस। अवे भीचाई निमल निवाद करिये जेवा के साईलीस, ग्रेसिलीस, तो साईलीस, ग्रेसिलीस मा सू थतू जोवा मडे, तो के आपाछन नो जे भाग छे के जे टूटी गएलो छे एपिटोग अथव तो वो या प्रेजन ने स्टोलोन तरीके ओड़किये छी ये आगर न भाग जे सिफेलिक रिजेने फोर्म कर से, हेड रिजेन जे फोर्म कर से, ये इनकंप्लिट जोवा मड़ से सुखा में, विकोज एमा फेरिंग्स अने जो प्रेजन जोवा मड़ से नई, ता एंटेरियर नोन सेक्सियूल पोर्षन, आगर नो जे नोन सेक्सियूल पोर्षन चे के जेने आपने स्टोक अथवा तो एटोक तरीके उडखिये जी दो लोस्ट हिंड पोर्शन वीच अगेन एक्वार्स गोनाड एन बिकम डिटेच एस दो सेक्ष्यूल एपिटोक इन दो नेक्स्ट ब्रीडिंग सीजन अवे सुथाई कि आखी जो आपड़े टुक मा बात करिये तो कई रीते थाई कोई पण एक एनीमल छे येनो बाच्ण नो भाग टूटी जये छे कि जेने आपड़े स्टोल ना थो आतो एपिटोक तरीके ओड़ किये छी अवे आपिटोक सुँ करसे कि आगण नो भाग इने फोर्म करवो पड़े परन्तु ए आगण नो भाग फोर्म करसे नाई याने येनी जे सेक्शुल रिप्रोड़क्शन माटे ना येना जे फोर्म्शन छे जे वाग स्वार्मिंग ये परफोर्म करसे बिकोज येनो इन्डिपेंड़ लाइफ स्पान छे अबव ब्रीफ होई छे टुक होई छे एटला माटे परन्तु जे आगण नो भाग छे ये तूटी जे बाग तूटी जे से आगण नो भाग जे ऐ पाचनो भाग छे फरिपाचु rights होई तूब ले शकल आ मड़े छे बोर्ली ओडरली फ्रेग्मेंटेशन ततो उए छे सेकंड़ से बढढ़िंग्स रत्वा तो जहेमि पेरीटी तो ऑवे सेकंड़ जे एक्सेक्स हए री प्रोडेक्षण टाइप छे बढ़िंग आत्वा तो जहेमिपेरीटी एनावाई लिए ने रित जोवा अमड़े इना वी से आपड़े बात करिये जहमी पेरिटी ओर बडिंग इस दे प्रोसेस ओफ प्रोलिफेरेटिंग नुवू इंडिवीडियूल वितावट डिविजन ओफ पेरेंट बोडी आवे जहमी पेरिटी एथवा तो बडिंग ए एवी प्रोसे चे के जहमा नुवू इंडिवीडियूल छे फोर्म थतुए छे पेरेंट ना बोडी थी अलग थ्या सी वाई अथवा तो पेरेंट ना बोडी मा कोई पन जातनू डिवीजन अथवा तो फिजन वगर इट इस पर्टिक्यूलर्ली वेल डेवलप्ड इन साइलीड एंड देर इस अब बी विल्डरिंग वेराइटी ओफ मेथोड्स इन वीच धीज में अकर अवे साइलीड नी आपड़े बात करिये तो साइलीड माँ वेल डेवलप्ड जो अमड़े शे परन्थू खणी बदिया यहां वेराइटी जो अमड़े तो इन वीच से आपड़े बात करिये चीनस ट्राइपेनो साइलीज अवे आपड़े बडिंग ने बात करिये चीनस ट्राइपेनो साइलीज नी आपड़े यहां बात करशू एनी वेरियस स्पीसिस नी बात करशू के यह मां कई प्रकारे बडिंग जो अमड़े चीनस ट्राइपेनो साइलीज इन पर्टिक्यूलर सोज ग्रेट वेरियेशन फ ततु हो गए चे तो एनी फर्स्ट स्पीशिस चे ट्राइपेनो शाइलिस प्रोलीफेरा तो एन्ना वी से आपड़े बात करिये ट्राइपेनो साइलिस प्रोलीफेरा चे ज लेकर अचे इसेग्मेंट और चेंड ओफ नू हेड्स अकर ओन कन्जिक्युटीव segments तो अहिंया सूत है इछे के trypanosylis prolifera अचे ये head produce करे छे दरेक segment माथी दरेक segment माथी head produce करता जो हमड़े एले आ head नीह हा खी chain बन चेries और आज है head नीह आखी chain चेries कई रिते जो हमड़े तो के consecutive segments माँ head छे produce ता जो मड़े consecutive segments शे инkel ले सूथ है तो के साव थी पिला सेगमेंट मां हेंड प्रोड्यूस था है पच जे बिजा सेगमेंट मां था है प्च जे तरीजा सेगमेंट मां था है और आपने consecutive segments के तरीके ओडंग सुब नोट करी ले जो consecutive segments दोंग मेंच followed by each other second species छे trypenosylis esterobia तो proliferan ये आपड़े बात करी के head produce थाई छे consecutive segments मा second आपड़े बात करी है trypenosylis esterobia तो trypenosylis esterobia छे ये शू कर से form, cluster ओ stolons तो stolons ये शू थाई के हिन रिजियन छे इन आपड़े stolon तरीके उड़किये छे तो stolons नाए cluster form कर से each growing out from a single segment अब या दरेक cluster छे, दरेक segment मा थी form तता चुवा मड़े छे त्यार पच्छी छे trypenosylis crosslandy 30 species छे या trypenosylis crosslandy मा it has a proliferation प्रोडूसिंग बंचीश ओव stolon तो ओला cluster form करता था आज तोलोन ना बंचीश फ़़म कर से त्यार पच्छी छे trypenosylis prolifera फरी पच्छी नी बाद कहिना करे ले छे in posterior regeneration of a new individual the two sides of the body proliferates as two separate parts which later fuse together in the midline अब आप प्रोलिफेरा मा सू थाई के नव इंडिविडियोल जे form थाई छे यानी बनने साइड मा सू थाई के proliferation जो आमाड़े छे proliferation एले growth जो आमाड़े छे बनने साइड गुरोथ थाई आने छेले ये मीरलेन मा थी एक बीजे साथे अटे जो थाई जे आने नव इंडिविडिविडियोल फोम थाई यार पच्छी छे जे शाईलिस रमोसा तो साईलिस रमोसा मस भू थाै वीच इस कमन्सेल विदिन सर्टेश दीप सी एक्जाक्टें लीड स्पोंज ये एक्जाक्टें लीड आ जे स्पोंज चे एनी साथे कमन्सेल जम प्रुर्फूम करता हो चे produce is lateral sterile bird एस हो कर से कहे यहनी lateral side मा bird produce कर से परंथो या bird के विचे स्टराइल छे फ्रोम वेरियस सेगमेट यहले अलग-अलग segment मा थी अलग-अलग bird प्रोड्यूस था यह परंथो या बंथी bird के विचे स्टराइल है नुव इंडिविडियोल्स ग्रो एंड रिमें अटेच तू दप पेरेंट सफिशेंटली लोंग फोर्मिंग अमच ब्रांच पोलोनी अब जो थाएचे के नव इंडिविडियोल्स ग्रो थाएचे फोर्म थाएचे यह अना पेरेंट बोडे साथ हमें सा चोटे लूरिये छे क्या सुथी जो के एक यहां सुथी यह लोंग ब्रांच बाडी कोलोनी जैसुथी है फोर्म ना करे क्या सुथी सुम ओफ दीज में देमसेल्व प्रोड्यूस सेकंडरी लेटरल सेक्शूल इंडिविडियोल्स बिफोर सेपरेशन त्यार पच्छे सुथाएच ये सू करसे तो के ये सू प्रोडूस करसे तो के सेकंडरी लेटरल सेक्शूल इंडिविडियूल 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 इंडिविडियू झाल झाल